Hello friends, discrete mathematics के लेक्चर नंबर ट्वेल्व में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं, दो तीन चार पॉइंट है जिस पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले प्रेसिडेंस ऑफ क्वांटिफायर। क्वांटिफायर अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है, निगेशन है, डिसजंक्शन है, कंजंक्शन है, इम्प्लाइज है, डबल इम्प्लीकेशन है। इसके साथ हमारे पास दो और क्वांटिफायर आ गए जिसमें यूनिवर्सल या एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर है। एक बात ध्यान में रखना है कि ये जो यूनिवर्सल या एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर हैं, all quantifiers for all and there exist have higher precedence than all the logical operators. मतलब सीधा है कि जब प्रेसिडेंस ऑर्डर की बात होगी तो सबसे पहले हमारा फॉर ऑल होगा, देयर एग्जिस्ट होगा, इसके बाद निगेशन की बात होगी, डिसजंक्शन की बात होगी, कंजंक्शन की बात होगी, इम्प्लीकेशन की बात होगी और डबल इम्प्लीकेशन की बात होगी। तो ये हमारा प्रेसिडेंस ऑर्डर होगा। इन दोनों का प्रेसिडेंस हमेशा ही बाकी के सारे क्वांटिफायर से, कनेक्टिव से हायर है। ये बात समझ में आ गई। दूसरी बात कहता है De Morgan's law. De Morgan's law क्या कहता है? डिमॉर्गन्स लॉ आपने डिजिटल में भी पढ़ा है, बुलियन अलजेब्रा में भी हमने पढ़ा है, यहाँ भी वही डिमॉर्गन्स लॉ है, लेकिन इसको समझें कैसे, पहले हम समझ लें। एक सेंटेंशियल फॉर्म हम पहले ले लें, पी ऑफ एक्स, मतलब अगर इस Predicate को हम समझें तो x is a is a good boy लिख लेते हैं हम। और ये डिसीजन हम ले रहे हैं किसके लिए, फॉर ऑल एक्स। अब इसका मतलब क्या हुआ कि for all x P x, मतलब जितने भी एक्स हैं, एक्स मतलब अगर स्टूडेंट है, स्टूडेंट ऑफ एक्स यहाँ हमने नहीं रिप्रेजेंट किया है, तो for all x P x, P x का जो भी वैल्यू है, एक्स का value x is a good boy, तो फॉर सारे बच्चों के लिए हमने कहा है सारे बच्चे गुड हैं, for all x P x. अब यहाँ देखिए ये बोल रहा है निगेशन। इस निगेशन का क्या मतलब हुआ कि हम सारे बच्चों को बोल रहे हैं वो गुड नहीं है, नॉट गुड।
तो x is a good boy का निगेशन मतलब x is not a good boy, सारे बच्चे अच्छे नहीं है, कोई भी बच्चा अच्छा नहीं है, तो हमने लिख दिया for all x P x. अब जरा इस बात को देखिए, इसकी इक्विवेलेंस में क्या है, there is exist some x, मतलब कोई एक बच्चा ऐसा है, वो क्या है भाई, एक्स इज नॉट गुड। मतलब अगर यही बात हमको कहनी है तो इससे हम रिप्लेस कर सकते हैं there exist x that is negation of P x. तो ये दोनों का मीनिंग बराबर है, चाहे इसकी बात हम करें या इसकी बात करें। और वही कंडीशन देखिए यहाँ दूसरे के साथ भी लगेगा, यहाँ पर हमारा नोटेशन केवल बदल गया गया है, यहाँ पर एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर है। तो एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर अगर हो कि negation of there exist x P x, तो it is equivalent to for all x negation of P x. तो ये दोनों फॉर्मूला जिसको याद रखेंगे, इसको बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ये डी मॉर्गन्स लॉ है फॉर क्वांटिफायर। तो इसकी बात भी समझ में आती है। अब एक काम और हम आगे बढ़ें, जरा सा देखिए तीसरा कंडीशन क्या कहता है। थर्ड का सिर्फ टू वेरिएबल प्रेडिकेट्स। अभी तक हमने जो भी सीखा है, जैसे अगर p of x की हमने बात की, एक Predicate है और हमने लिखा x is an integer, x is an integer एक सेंटेंस है, इसमें हमने इसको क्या बोला था, ये है सब्जेक्ट और ये जो है हमारा Predicate है। अब इसको अगर पी एक्स नहीं लिखे तो हम लिख सकते हैं int x, x is an integer. यहाँ तक तो हमने सीख लिया है। अब ये, ये अगर गौर से देखें तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, सिंगल सब्जेक्ट है, एक ही सब्जेक्ट है। लेकिन इससे भी कॉम्प्लेक्स नेचुरल लैंग्वेज में क्या होते हैं कि बहुत सारे वर्ड जो है बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। अब जरा सा विचार करें, अगर हम लिखें आई लव you, अब यहाँ पर सब्जेक्ट ये है, ये सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट है और ये हमारा है Predicate.
अब जरा सा देखिए आप, दो सब्जेक्ट हैं, एक सिंगल Predicate है, तो इनको कैसे रिप्रेजेंट किया जाए, तो इसका भी प्रोविजन है। हम चाहें तो टू वेरिएबल प्रेडिकेट्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अगर हमने I love you बोला तो हम ऐसा लिख सकते हैं इसके लिए, लव आई, ये आई है, आई एंड you. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मीनिंग क्या हो हम निकालेंगे। ये जो Predicate हमने दो सब्जेक्ट के लिए निकाला, ये बोल रहा है, ये थोड़ा सा सीधे लिखा जाए, love I you meaning I love you. ठीक उसी तरह यहाँ जरा देखिए, राजू लाइक्स रानी, तो राजू लाइक्स रानी का मतलब क्या होगा, लाइक्स राजू एंड रानी। ये है टू वेरिएबल प्रेडिकेट्स। हम Predicate जब बनाएँगे तो सिंगल Predicate के विषय में अभी तक हमने सीखा है। इस तरह के अगर सेंटेंस हो जिसमें दो सब्जेक्ट हो तो हम इनके Predicate को भी बना सकते हैं, इनका भी Predicate डिक्लेरेशन हो सकता है या डिक्लेरेशन होगा। सबसे पहले तो प्रॉपर्टीज या Predicate की बात करेंगे, लाइक्स राजू रानी। इस, इस तरह के जितने भी सेंटेंस होंगे, राम और मोहन भाई हैं, राम एंड मोहन दो सब्जेक्ट हो गए, तो दो सब्जेक्ट की अगर जहाँ भी बात होगी, आई, यू, राजू, रानी, महेश, सुरेश, जितने भी अगर दो सब्जेक्ट हैं और उनको Predicate बनाना है तो हमको टू वेरिएबल Predicate की ओर मूव करना होगा। और ये रिप्रेजेंटेशन भी आसान है। अगर हम बोलें एक्स लाइक्स वाई, मतलब इसका रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, लाइक्स एक्स एंड वाई। ये रिप्रेजेंटेशन आप याद रखेंगे, ये आसान काम है, ये आसानी से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। अब इसके बाद एक टर्म आता है नेस्टेड क्वांटिफायर। नेस्टेड क्वांटिफायर क्या कहता है, जैसे प्रोग्रामिंग में हम आप सीखे हैं नेस्टेड ऑपरेटर, नेस्टेड लूप, उसी तरह यहाँ पर नेस्टेड क्वांटिफायर की बात हो रही है। जरा सा देखिए, अगर हम ऐसा लिखते हैं रवि लाइक्स everyone, ये हमारा सेंटेंस है, नेचुरल सेंटेंस है। रवि लाइक्स एवरीवन। यहाँ भी अब टू वेरिएबल का इस्तेमाल करना पड़ेगा हमको। अब इसका Predicate कैसे हम लिखें, तो इस बात को समझना पड़ेगा थोड़ा सा। रवि लाइक्स एवरीवन, यहाँ पर तो सिंगुलर टर्म है नहीं, यहाँ पर बहुत सारे लोगों की बात हो रही है, सबकी बात हो रही है। रवि लाइक्स एवरीवन, रवि सबको पसंद करता है। तो इस सबको मतलब बहुत सारे वेरिएबल हैं, बहुत सारे लोग हैं। इसका एक्चुअल मतलब क्या हुआ कि रवि एक पर्सन है या स्टूडेंट है, और यहाँ पर बहुत सारे हो सकते हैं। Ravi like Amit, like Aman, like Sita, like Geeta, like Suresh, like Mahesh. Ravi likes everyone. Concept को हमें समझना होगा। अब यहाँ पर एक तरफ तो रवि है, लेकिन जब इसको हम क्वांटिफायर इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे, जब इसको हम बनाने की कोशिश करेंगे तो कैसे बनेगा? तो हम ऐसा लिख सकते हैं, लाइक्स रवि। अब यहाँ एवरीवन की बात है तो बारी बारी से सबका नाम तो नहीं लिख सकते कि अमित, अमन, सीता, गीता, महेश, सुरेश। क्या करेंगे हम? तो यहाँ पर अब कोई ना कोई वेरिएबल की बात होगी। वेरिएबल क्या हमने लिया इनके लिए? एक वेरिएबल लिया y। अब ये y जो है ये सबके लिए बात हो रही है, तो क्वांटिफायर यहाँ पर इस्तेमाल होगा। क्वांटिफायर क्या होना चाहिए? Universal quantifier for all, every, everyone. तो ऐसा हम कर सकते हैं, for all y likes of Ravi and y, Ravi likes y for all y। अब y का रिप्रेजेंटेशन आप एवरी वन में दे दीजिए। इस तरह से क्वांटिफायर को हम कन्वर्ट कर सकते हैं। केवल सोचने की बात है। आगे इसका उल्टा भी हो सकता है। इसका उल्टा क्या होगा? अगर इस इसी सेंटेंस को हम बदल दें, यहाँ पर लिख दें एवरीवन लाइक्स रवि, कॉन्सेप्ट इसका उल्टा हो गया। यहाँ पर अब एवरी वन हो जाएँगे, मतलब अमित होंगे, अमन होंगे एंड सो ऑन, सीता गीता जो भी हो, ये सारे लोग लाइक कर रहे हैं, ये है हमारा सेंटेंस, ये हट जाएगा, एवरी वन लाइक रवि। अब इसी सेंटेंस को अगर हम कन्वर्ट करना चाहें तो यहाँ पे क्या होगा कि फॉर ऑल एक्स हम रख सकते हैं, comma likes of X comma Ravi. ये सेंटेंस क्या कहता है? रवि लाइक्स एवरीवन। ये सेंटेंस क्या कहता है? Everyone for all X, X likes Ravi. तो देखिए सेंटेंस का मीनिंग कैसे चेंज हो रहा है, इसको समझने की जरूरत है, इसको आपको समझना पड़ेगा। अगर दोनों ही शब्द हमारे एक साथ आ जाएँ, अब देखिए हम इसी सेंटेंस में अब यहाँ पर हम कर दें everyone likes everyone, everyone likes everyone. अब यहाँ भी मल्टीपल है, यहाँ भी मल्टीपल है। अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इसका कैसे होगा, जरा सोचने की, की बात है। हमने क्या कहा, अब एवरीवन जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि मान लेते हैं हमारे पास एक दो तीन चार पर्सन है और इधर भी हमारे पास पर्सन है, तो ये अगर है ए बी सी डी, ये है ई एफ जी एच। हमारा कहना क्या, हमारा सेंटेंस क्या है, हमारा Predicate है लाइक। अब A like E, A like F, A like G and A like H, हम तो यही कह रहे हैं। इसके अलावे हम क्या करें, B like E, B like F, B like G and B like J. इसको इस तरह से बनाएँगे और यहाँ से भी हम इसको बनाएँगे।
अब आप सोच सकते हैं one two three and four. ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है, ये सेंटेंस यही बोल रहा है every one likes every one. इधर इस डोमेन के सारे मेंबर इस डोमेन के सारे मेंबर को लाइक करते हैं, ये हमारा कहने का मतलब है। तो इस तरह के सेंटेंस अगर हों तो हमारा यहाँ पे आता है नेस्टेड क्वांटिफायर। कैसे लिखेंगे? अभी पहले जो दोनों सेंटेंस हमने लिखा है उनको मिलाना होगा हमको। For all x, for all y likes x comma y. आप इस बात को समझिए। फॉर ऑल एक्स मान लेते हैं, इसको हमने एक्स वेरिएबल मान लिया, ये हमारा वाई वेरिएबल है, तो एक्स लाइक्स वाई, बात वही है, लेकिन चूंकि एक्स में एवरी वन है तो फॉर ऑल एक्स, वाई में एवरी वन है तो फॉर ऑल वाई। तो इस तरह से हम अपने कॉन्सेप्ट को बदलेंगे। पहले हम विचार करेंगे कि हमारा सेंटेंस कहता क्या है। टू Predicate वेरिएबल की बात हो रही है, टू वेरिएबल Predicate होगा, और यहाँ पर नेस्टेड क्वांटिफायर जो हम इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए एक्चुअल में हम क्या कहें, ये एक क्वांटिफायर तो हमारा ये हो गया, for all y x like y, x कौन है तो फॉर ऑल एक्स। तो ये जो क्वांटिफायर फर्स्ट और ये क्वांटिफायर टू, एक के बाद दो, एक ही सेंटेंस में अगर एक से अधिक क्वांटिफायर आते हैं, हम यूज करते हैं, तो इसी को हम लोग बोलते हैं नेस्टेड क्वांटिफायर। तो सेंटेंस को रिप्रेजेंट करने का अलग-अलग तरीका हो सकता है, और क्वांटिफायर, उनका प्रेसिडेंस, डी मॉर्गन्स लॉ, वो तो आपको याद रखने हैं। और सिंगल वेरिएबल भी Predicate हो सकता है, टू वेरिएबल भी हो सकता है। अब जब पढ़ेंगे तो मल्टीपल वेरिएबल भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से, लेकिन हमको जो भी Predicate दिए गए हैं फर्स्ट ऑर्डर लॉजिक में, उसको सेंटेंशियल फॉर्म में रिप्रेजेंट करना आना चाहिए, या कोई भी सेंटेंस हमारे पास है तो उसको Predicate लॉजिक में, जिसको शॉर्ट हैंड नोटेशन भी आप बोल सकते हैं, तो शॉर्ट हैंड नोटेशन में Predicate के फॉर्म में, मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन में, discrete Mathematics में हमें ट्रांसलेट करने आना चाहिए। ये प्रोविज़न सिर्फ ट्रांसलेशन का है। जैसे हम लोग हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट करते हैं, इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट करता है, आप भी ट्रांसलेशन सीख रहे हैं और नेचुरल सेंटेंस का, इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट का, उस स्टेटमेंट को मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन में, Predicate लॉजिक में आपने कन्वर्सन करना अगर सीख लिया तो आप निश्चित रूप से मानिए कि इसके बाद इसके ऑपरेशन में, ऑपरेशन में जितने भी कनेक्टिव्स हैं, जो ऑपरेटर हैं, उनका इस्तेमाल तो आप आसानी से कर ही पाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हमको सबसे पहले सेंटेंस और उनका Predicate रिप्रेजेंटेशन ये सीखना होगा, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। इसको एक बार अगर हम समझ गए तो हमको फिर इस तरह के सेंटेंस को सीधे-सीधे Predicate लॉजिक में कन्वर्ट करने आ जाना चाहिए। अगर Predicate लॉजिक है तो उसको भी हम सीधे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, इसको और विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। देखने के लिए धन्यवाद।